नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब Anganwadi केंद्रों की जिला स्तरीय टीम करेगी निगरानी। अब रफ्तार पकड़ेंगे Bihar के 12 rail project. गृह विभाग ने देर रात 10 DSP का किया तबादला। UPSC सिविल सेवा परीक्षा का जारी हुआ नोटिफिकेशन। भारतीय टीम में फिर से हुई कोविड 19 की एंट्री। अब चले बढ़ते हैं Bihar के शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar बोर्ड परीक्षा के दूसरे दिन 103 छात्रों हुए निष्कासित। Bihar बोर्ड की बीते दिन दूसरी परीक्षा आयोजित करवाई गई, जिसमें भी कई मुन्ना भाई एक बार फिर से पकड़े गए हैं। बोर्ड की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar भर के सभी सेंटरों को मिलाकर 103 छात्रों को चोरी करते हुए पकड़ा गया है, जिसके बाद ही उन्हें निष्कासित करने का काम किया गया। इसमें नालंदा जिले में सर्वाधिक 30 छात्र निष्कासित किए गए। इंटरमीडिएट परीक्षा के दूसरे दिन प्रदेश भर में 16 इम्पर्सनेटर्स यानी कि दूसरे के बदले परीक्षा देने वाले परीक्षार्थी पकड़े गए। इसमें भागलपुर जिला में सर्वाधिक 14 और जहानाबाद और नालंदा जिला में एक एक परीक्षार्थी दूसरे के बदले परीक्षा देते पकड़े गए। वहीं आज पहली पाली में विज्ञान संकाय के परीक्षार्थी के लिए केमिस्ट्री की परीक्षा आयोजित की गई और दूसरी पाली में कला संकाय के परीक्षार्थियों के लिए जियोग्राफी विषय और विज्ञान संकाय के परीक्षार्थियों के लिए एग्रीकल्चर विषय की परीक्षा आयोजित की गई। अब Anganwadi केंद्रों की जिला स्तरीय टीम करेगी निगरानी। Bihar की नीतीश सरकार को बच्चों की चिंता अब और ज्यादा सताने लगी है। यही कारण है कि सरकार ने Anganwadi केंद्रों की निगरानी के लिए जिला स्तरीय टीम को लगाने का निर्णय लिया है। सरकार की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार कोरोना की तीसरी लहर के दौरान Anganwadi केंद्रों को सुचारू रूप से संचालित करने और पोषक क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर बनाए रखने के लिए जिला स्तरीय टीम सभी Anganwadi केंद्रों का भौतिक निरीक्षण भी करेगी। इसको लेकर Bihar के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने सभी जिलों के जिलाधिकारियों को जिला स्तर पर टीम गठित कर Anganwadi केंद्रों की निगरानी करने का निर्देश दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि राज्य में एक दशमलव एक दो लाख Anganwadi केंद्रों का संचालन हो रहा है। जानकारी के अनुसार राज्य में एक दशमलव एक चार लाख Anganwadi केंद्र है। इनमें वर्तमान में एक दशमलव एक दो लाख Anganwadi केंद्रों का संचालन किया जा रहा है। Bihar में मिले कोरोना के 1000 से कम मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 799 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मामलों की संख्या 3752 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में 8, अरवल में 3, औरंगाबाद में 4, बांका में 6, बेगूसराय में 22, भागलपुर में 27, भोजपुर में 12, बक्सर में 13, दरभंगा में 14, ईस्ट चंपारण में 18, गया में 7, गोपालगंज में 27, जमुई में 10, जहानाबाद में 2, कैमूर में 5, कटिहार में 15, खगड़िया में 4, किशनगंज में 7, लखीसराय में 3, मधेपुरा में 18, मधुबनी में 16, मुंगेर में 17, मुजफ्फरपुर में 38, नालंदा में 4, नवादा में 11, Patna में दो पूर्णिया में इकतालीस, रोहतास में छह, सहरसा में सत्ताईस, समस्तीपुर में तैंतीस, सारण में सत्ताईस, शेखपुरा में छह, शिवहर में एक, सीतामढ़ी में दस, सिवान में चौदह, सुपौल में बारह, वैशाली में तीस, वेस्ट चंपारण में चौवालीस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा नौ ऐसे मामले भी पॉजिटिव पाए गए हैं जो दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख पचास हजार दो सौ दस सैंपल की जांच की गई। वहीं सत्रह सौ अड़सठ मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। Patna से चलने वाली Jan Shatabdi होगी रिप्लेस। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, Patna के रेल यात्रियों का इंतजार अब खत्म होने वाला है। Patna से खुलने वाली तीनों Jan Shatabdi के परिचालन पर रोक लगाने की तैयारी पूर्व मध्य रेलवे ने शुरू कर दी है। वर्तमान समय की बात करें तो अभी Patna से रांची, Patna से हावड़ा और Patna से वाराणसी के बीच Jan Shatabdi चलाई जाती है, लेकिन इन ट्रेनों को अब हटाया जा सकता है। हालांकि जानकारों की माने तो इससे इन ट्रेनों के यात्रियों को ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि ईसीआर ने इनकी जगह पर दूसरी ट्रेन चलाने की योजना बनाई है। पूर्व मध्य रेल ने फैसला लिया है कि तीनों Jan Shatabdi ट्रेनों की जगह अब semi high speed train Vande Bharat express चलाई जाएगी। पूर्व मध्य रेल में Patna से हावड़ा, Patna से रांची और Patna से वाराणसी के बीच चल रही Jan Shatabdi को वंदे भारत एक्सप्रेस से रिप्लेस किया जाएगा। इस साल के अंत तक ऐसा होने की संभावना जताई गई है। अब रफ्तार पकड़ेंगे Bihar के बारह rail project. Bihar में अब rail project की रफ्तार में तेजी आने वाली है, क्योंकि पूर्व मध्य रेल को वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए छह हजार पांच सौ उनचास करोड़ आवंटित किया जा चुका है। पिछली बार पुमरे को मात्र चार हजार आठ सौ तैंतालीस करोड़ चौरानवे लाख ही आवंटित किए गए थे, जिससे ये राशि सत्रह सौ पांच करोड़ अधिक है। मौजूदा वित्तीय वर्ष 2021-22 की तुलना में पूर्व मध्य रेल को आगामी वित्तीय वर्ष 2022-23 में पैंतीस फीसदी अतिरिक्त राशि मिली है, यानी कि फतुहा, इस्लामपुर, शेखपुरा, हाजीपुर, सुगौली, कोडरमा, तिलैया सहित अन्य परियोजनाओं के लिए पर्याप्त राशि मिली है। वहीं बिहटा औरंगाबाद रेल लाइन सहित दस ऐसी रेल परियोजनाएं हैं जो महज फाइलों में ही जीवित रहेगी। इन परियोजनाओं को नाम मात्र की राशि दी गई है, जबकि आधा दर्जन ऐसी परियोजनाएं हैं जिसमें राशि तो मिली पर अभी वो पर्याप्त नहीं कही जा सकती। रेलवे बोर्ड के अधिकारियों के अनुसार Bihar के अधिकतर इलाकों में रेलवे परिचालन संभाल रहे पुमरे को नई लाइन, आमान परिवर्तन, दोहरीकरण सहित अन्य मदों में पर्याप्त राशि दी गई है। भ्रष्ट DSP की बर्खास्तगी की शुरू हुई कार्रवाई। Bihar में अवैध बालू खनन में कई DSP के संलिप्त होने की जानकारी निकल करके सामने आई थी। हालांकि अब तक तो ऐसे DSP को सिर्फ थोड़े समय के लिए ही पद से हटाया गया था, लेकिन अब नीतीश सरकार इन भ्रष्ट DSP को बर्खास्त करने में जुट गई है। जानकारी के अनुसार बालू खनन में लिप्त रहने और मलाई खाने वाले चार DSP को सरकार बख्शने के मूड में नहीं है। चारों DSP को पहले निलंबित किया गया और अब विभागीय कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इसको लेकर Patna के आईजी राकेश राठी को सरकार ने संचालन पदाधिकारी नियुक्त किया है। वहीं इस पूरे मामले में जिन चार अधिकारियों का नाम शामिल है उसमें आरा सदर के तत्कालीन एसडीपीओ पंकज कुमार रावत, पालीगंज के तत्कालीन एसडीपीओ तनवीर अहमद, औरंगाबाद सदर के एसडीपीओ अनूप कुमार और डेहरी के तत्कालीन एसडीपीओ संजय कुमार का नाम शामिल है। Bihar में फिर से लौटी कड़कड़ाती हुई ठंड।
फरवरी महीना की शुरुआत में ही Bihar में ठंड का असर आमतौर पर कम होने लगता है, लेकिन इस बार स्थिति इससे ठीक उलट है। इस बार तो ठंड में कमी का तो पता नहीं, लेकिन बढ़ोतरी लगातार हो रही है। वहीं ठंड के बीच बारिश के अलर्ट ने और ज्यादा तापमान में गिरावट की संभावना बना दी है। Patna मौसम विज्ञान केंद्र से मिली जानकारी के अनुसार विगत 24 घंटों के दौरान राजधानी समेत राज्य के सभी अड़तीस जिलों में मौसम साफ बना रहा। प्रदेश में पछुआ हवा का प्रवाह समुद्र तल की सतह से डेढ़ किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। उधर देश में एक सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव शुरू हो गया है, जिसके चलते उत्तर पश्चिम, उत्तर मध्य और दक्षिण मध्य के अधिकतर हिस्सों में गरज के साथ बारिश की संभावना है। दक्षिण पश्चिम और दक्षिण पूर्व के कुछ इलाकों में भी बारिश के आसार है। गृह विभाग ने देर रात 10 DSP का किया तबादला। बीती रात गृह विभाग ने देर रात तक 10 DSP का तबादला करने की जानकारी दी है, जिसके तहत ही तीन अनुमंडलों में नए एसडीपीओ की तैनाती की गई। नालंदा के DSP विधि व्यवस्था के अलावा दाऊदनगर DSP राजेश कुमार को नालंदा DSP कुमार ऋषिराज को एसडीपीओ दाऊदनगर, DSP विनोद कुमार को सीतामढ़ी के पुपरी, DSP विप्लव कुमार को मधुबनी के जयनगर, विपिन कुमार को अरवल, DSP ज्योति कुमारी को गोपालगंज, DSP रोशन कुमार गुप्ता को भागलपुर, DSP अमित कुमार को लखीसराय, संदीप गोल्डी को शेखपुरा के DSP की जिम्मेदारी दी गई है। Bihar में रद्द हो सकते हैं लाखों राशन कार्ड, बढ़ सकती है मुश्किलें। Bihar के सभी राशन कार्ड धारियों के लिए अहम सूचना। Bihar में लाखों राशन कार्ड को जल्द ही रद्द किया जा सकता है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि एक राशन कार्ड पर 20 से अधिक पारिवारिक सदस्यों के नाम के कारण राज्य के करीब 3 लाख राशन कार्ड संदेह के घेरे में आ गए हैं। खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग ने इन राशन कार्ड वाले परिवारों के सत्यापन का आदेश जारी कर दिया है। सभी जिलों को कहा गया है कि यदि पारिवारिक सदस्यों का सत्यापन नहीं होता है तो इन राशन कार्ड को रद्द किया जाए। खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के निदेशक के निर्देश पर ओएसडी संगीता सिंह ने सभी जिलों को निर्देश जारी किया है। कहा है कि समीक्षा में ये बात सामने आई है कि राज्य के सभी जिलों में ऐसे राशन कार्ड की संख्या बहुत अधिक है जिनमें 20 से अधिक पारिवारिक सदस्यों के नाम है, जिसके कारण ही खाद्यान्न में कालाबाजारी की आशंका भी जताई गई है। MAGADH range के SSP और BUDCO MD पर हुई बड़ी कार्रवाई। इन दिनों Bihar में अनियमितता और भ्रष्टाचार में लिप्त अधिकारियों को चुन चुन कर Bihar सरकार बाहर का रास्ता दिखा रही है। इसी कड़ी में बीते दिन MAGADH range के आईजी गया के SSP और BUDCO के एमडी पर बड़ी कार्रवाई की गई, जिसके तहत तीनों अधिकारियों पर भ्रष्टाचार और अनियमितता के आरोप में कार्रवाई की गई, जिसके तहत ही उन्हें उनके पद से हटा दिया गया है। विनय कुमार को MAGADH range के नए आईजी जबकि हरप्रीत कौर को गया का SSP बनाया गया। वहीं आईजी MAGADH range गया के पद पर रहे साल उन्नीस बैच के आईपीएस अधिकारी अमित लोढ़ा के साथ SSP आदित्य कुमार को उनके पद से हटाते हुए पुलिस मुख्यालय में पदस्थापना की प्रतीक्षा में रखा गया है। आईएएस अभिषेक सिंह को योजना परिषद में भेजा गया है। वहीं त्रिपुरा कैडर के आईएएस अधिकारी अभिषेक सिंह को BUDCO के एमडी पद से हटा दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को Bihar JDU ने दिलाया याद। Bihar में जारी विशेष राज्य के दर्जे की मांग के बीच Bihar के प्रमुख सत्ताधारी दल और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जदयू ने इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने नया मसला उठाया है, जिसके तहत ही Bihar JDU ने Patna विश्वविद्यालय को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में शामिल करने का वादा पूरा करने की मांग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की है। जदयू ने कहा है कि प्रधानमंत्री ने यह वादा खुद ही नीतीश कुमार के सामने कार्यक्रम में किया था। पार्टी के प्रवक्ता रणवीर नंदन ने कहा कि Patna विश्वविद्यालय के शताब्दी समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने Patna विश्वविद्यालय को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने की घोषणा की थी। इस वादा को पूरा करना Bihar और देश के हित में है। चिराग पासवान ने सीएम नीतीश पर अपना वादा पूरा नहीं किए जाने का लगाया आरोप। लोजपा रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान आए दिन सीएम नीतीश कुमार पर निशाना साधते रहते हैं। इसी कड़ी में चिराग पासवान ने बीते दिन एक बार फिर से सीएम नीतीश को आड़े हाथों लिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि राज्य में अपराध, भ्रष्टाचार और हत्या की वारदात चरम पर है। एक तरफ पूरा देश आजादी का पचहत्तरवां वर्ष मना रहा है, दूसरी तरफ पूरे देश में Bihar का अपमान हो रहा है। औरंगाबाद के पचरुखिया पहुंचे चिराग पासवान ने कहा कि जगदेव प्रसाद ने एकजुट करने का सपना देखा था, लेकिन सीएम नीतीश कुमार ने लोगों को जाति, धर्म, दलित, महादलित, पिछड़ा, अति पिछड़ा समाज में बांटने का काम किया है। मुख्यमंत्री ने तीन डिसमल जमीन और युवाओं को रोजगार देने का वादा किया था, जो कि पूरी तरह फेल हो गया है। MBBS के लिए पिछले साल से 20 अंक बढ़ा Cut off. Bihar के सभी MBBS में परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के लिए अहम सूचना। राज्य के सरकारी और गैर सरकारी मेडिकल कॉलेज में MBBS और डेंटल कॉलेज में बीडीएस में नामांकन के लिए Bihar संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा बोर्ड की तरफ से काउंसलिंग शुरू कर दी गई है। हालांकि ध्यान देने की बात यह है कि काउंसलिंग के लिए इस बार Cut off 2020 से 20 अंक अधिक है। साल 2020 में Cut off अंक 610 रहा था, जो कि इस साल 630 हो गया है। दूसरी काउंसलिंग में Cut off के और नीचे आने की उम्मीद है, जिसके बाद ही अब MBBS के लिए सरकारी मेडिकल कॉलेज की ग्यारह सौ इक्यावन सीटों का अलाइनमेंट जारी किया गया है। UPSC सिविल सेवा परीक्षा का जारी हुआ नोटिफिकेशन। UPSC सिविल सेवा परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के लिए अहम सूचना। संघ लोक सेवा आयोग ने सिविल सेवा परीक्षा प्रीलिम्स 2022 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार www.upsc.gov.in या www.upsconline.nic.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की अंतिम तारीख 22 फरवरी 2022 है। इस साल सिविल सेवा परीक्षा में आठ सौ इकसठ वैकेंसी निकाली गई है। सिविल सेवा प्रीलिम्स परीक्षा 5 जून 2022 को होगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि सिविल सेवा के साथ साथ भारतीय वन सेवा परीक्षा का भी नोटिफिकेशन जारी किया गया है। वन सेवा मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए UPSC सिविल सेवा प्रीलिम्स पास करना होगा, यानी दोनों प्रतियोगी परीक्षाओं का प्रीलिम्स एग्जाम कॉमन होगा। भारतीय वन सेवा परीक्षा में एक सौ इक्यावन वैकेंसी निकाली गई है। भारतीय टीम में फिर से हुई कोविड नाइन्टीन की एंट्री। भारतीय क्रिकेट टीम बुधवार को कोविड नाइन्टीन की चपेट में एक बार फिर से आ गई है, जब सीनियर सलामी बल्लेबाज शिखर धवन, रिजर्व सलामी बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ और मध्यक्रम के बल्लेबाज श्रेयस अय्यर सहित सहयोगी स्टाफ के चार सदस्य वेस्टइंडीज के खिलाफ श्रृंखला की शुरुआत से पहले अनिवार्य पृथकवास के दौरान वायरस से संक्रमित पाए गए हैं। भारतीय टीम वेस्टइंडीज के खिलाफ सीमित ओवर की आगामी श्रृंखला के लिए इकतीस जनवरी को अहमदाबाद में जुटी थी और दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ श्रृंखला के बाद तीन दिन के पृथकवास से गुजर रही थी, जिसके बाद अब ये तो साफ हो गया है कि ये तीनों खिलाड़ी अब श्रृंखला में नहीं खेल पाएंगे, क्योंकि इन्हें एक हफ्ते के पृथकवास से गुजरना होगा और इसके बाद दो नेगेटिव आरटीपीसीआर नतीजों के बाद ही वो टीम में वापस जुड़ सकते हैं।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है एंजॉय विद विपिन, मिथुन कुमार पंडित, मोहम्मद शाहबाज, ललन केसरी, नुन्नू कुमार, अंजू किरण, विकास कुमार नारायण, अरवीश कुमार, मनीषा कुमारी, अमृतेश कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारतीय टीम में अब तक का सबसे सफल विकेटकीपर कौन है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।